नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज हम बात करने वाले हैं देश में मौजूद अच्छे फीचर्स और अच्छी रेंज देने वाले टॉप फाइव electric scooters की। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। देश में कई दिग्गज टू व्हीलर निर्माता कंपनियों ने शानदार फीचर्स से लैस अपने electric scooters को भारत में लॉन्च कर दिया है। पेट्रोल के बढ़ते दामों से परेशान लोग electric scooters में काफ़ी इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। कुछ स्कूटर्स की डिलीवरी के लिए तो कस्टमर्स को वेटिंग तक करनी पड़ रही है। अगर आप भी नया electric scooter लेने की सोच रहे हैं तो हम आपको भारत में बिकने वाले टॉप पाँच electric scooters के बारे में बताएंगे, जिसमें फीचर्स मिलते हैं और अच्छी रेंज देते हैं। इस देखकर आप आसानी से ये डिसाइड कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सा स्कूटर बेस्ट है। पहला electric scooter है simple one. Simple one electric scooter लंबी रेंज देने वाला स्कूटर है। इसमें 4.8 kilowatt per hour lithium ion battery दी गई है, जो 6 bhp की पावर वाले इलेक्ट्रिक मोटर के साथ आता है। इसमें बहत्तर एनएम के पीक टॉर्क भी उपलब्ध है। कंपनी के मुताबिक ये स्कूटर 236 किलोमीटर तक की रेंज के साथ आता है। साथ ही इसे 105 किलोमीटर प्रति घंटा की अधिकतम स्पीड से दौड़ाया जा सकता है। स्कूटर को शून्य से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ने में 2.9 सेकंड का वक्त लगता है। इसे चार कलर में खरीदा जा सकता है। इसकी एक्स शोरूम कीमत एक लाख दस हजार रुपये है। दूसरा स्कूटर है ओला एस वन और S one pro. Ola company का एस वन electric scooter इस वक्त काफ़ी चर्चा में है। सिंगल चार्ज में ये स्कूटर 121 किलोमीटर की रेंज देता है। आप इस स्कूटर को आप 90 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हैं। इस स्कूटर को पूरी तरह चार्ज होने में करीब पाँच घंटे का समय लगता है। इसकी एक्स शोरूम कीमत करीब पिचासी हजार निन्यानवे रुपये निर्धारित की गई है। वहीं ओला स्कूटर का एस वन प्रो मॉडल भी आता है, जिसकी कीमत एक लाख दस हजार रुपये है और इससे अधिक रेंज, तेज गति और अन्य नए फीचर्स के साथ आता है। यह स्कूटर महज तीन सेकंड में शून्य से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ने में सक्षम है। इस स्कूटर को दस कलर में खरीदा जा सकता है। तीसरा स्कूटर है T V S iQube. T V S iQube scooter को 2020 के शुरुआत में पेश किया गया था। T V S iQube में आपको 4.4 किलोवाट की क्षमता की इलेक्ट्रिक मोटर मिलती है। इसके साथ ही एक बार के फुल चार्जिंग में ये स्कूटर करीब 75 किलोमीटर तक चलता है। इसकी स्पीड की बात करें तो इसमें 78 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड दी गई है। इसके साथ ही यह 6 bhp की पावर और 140 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इस स्कूटर की भारतीय बाजार में कीमत करीब एक लाख रुपए है। यह 4.2 सेकंड में ही 40 किलोमीटर प्रति घंटा का रफ्तार पकड़ लेता है।
चौथा स्कूटर है बजाज चेतक। बजाज कंपनी ने अपने सबसे ज़्यादा बिकने वाले चेतक स्कूटर को नए अवतार में लॉन्च किया है। इस स्कूटर को electric scooter के रूप में पेश किया गया है। ये स्कूटर कुल दो वेरिएंट में आता है, एंट्री लेवल अर्बन वेरिएंट और top end premium variant. Bajaj के पहले electric scooter बजाज चेतक में 3.8 किलोवाट का पावर और 4.1 kilowatt peak power electric motor दिया गया है। ये स्कूटर फुल चार्जिंग के बाद इको मोड में पचानवे किलोमीटर की रेंज और स्पोर्ट मोड में पिचासी किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। बजाज चेतक इलेक्ट्रिक में I P सड़सठ rated hitech lithium ion battery लगी है। इसे एक स्टैंडर्ड पाँच एम्पियर के इलेक्ट्रिक सॉकेट पर आसानी से चार्ज किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें डाटा कम्युनिकेशंस, सिक्योरिटी और यूज़र ऑथेंटिकेशन जैसे कई फीचर्स दिए गए हैं। इस स्कूटर की एक्स शोरूम कीमत करीब एक लाख तीस हजार रुपये है। पांचवा स्कूटर है ather 450X। ather 450X में बेहतरीन परफॉर्मेंस मिलती है। कंपनी ने इसमें सात इंच का एलसीडी डिस्प्ले दिया है, जिसमें आपको गूगल मैप, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे फीचर्स मिलते हैं। कंपनी के मुताबिक ये स्कूटर सिंगल चार्ज में 116 किलोमीटर तक चलाया जा सकता है। यह 80 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड के साथ आता है। स्कूटर शून्य से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार 3.3 सेकंड में पकड़ लेता है। इसे शून्य से अस्सी फीसदी तक चार्ज तीन घंटे पैंतीस मिनट में किया जा सकता है। दस मिनट चार्ज करके आप इसे पंद्रह किलोमीटर तक चला सकते हैं। इस स्कूटर की एक शोरूम कीमत एक लाख चालीस हजार पाँच सौ रुपये है। दोस्तों, हमने और भी इलेक्ट्रिक वाहनों से जुड़े वीडियो बनाए हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उन वीडियोस को भी जरूर देखें। हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और अगर आप और इलेक्ट्रिक वाहनों से जुड़े वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर बताएं। और अगर आपका कोई सजेशन या कोई सवाल है तो वह भी आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं।